अगर आप Saomi का अगला स्मार्पवन खेने जाते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको ताम हुआ Saomi F1 और F205 के बारे हैं अगर आप इसके बाले में जानना जाते हैं तो यह वीडियो देखते रहे हैं मैं आप निसान जोदी आप देख रहे हैं निसान बार्थ लेट्स स्टॉप तोस्तों Saomi के अगले स्मार्पवन डिलीज से पहले कमनी ने इसकी स्पेसिफिकेसंस का खुलासा कर दिया है अब हम जाते हैं इसकी स्पेसिफिकेसंस के बारे में इसकी स्टॉप में इसके रेम ही तो हैं व्यों नित्स के एसकी सिफट करें हैं tutor का यानि Hongy और अगर हम इसमें यहां की जाने हैं लिफंगि 9 आप 254 इंटिश टोराई plus और अगर हम इसमें CPU का पते हों जाले ? Also M6Shade के पते हैं जाले जाले दो रेशनी सीज तो इसमें आपको बैटरी में लग भग 3,000 mAhC और अगर प्राइज भी बात करें तो F1 में की प्राइज होगी लग भग 7,800 पे और अगर हम बात करें गयोनी F250 की तो इसकी प्राइज होगी लग भग 11,000 पे यानि यह दोनों ही बचेटी स्पाटपोन है और अगर हम इसमें Cmc आप करें तो इसमें आपको मिलाका एंड्रिओं श Посक्वाण अड्रो के सेरोगा। उनों ही स्पाटपॉम्स में अफसे के महा गड़ में दूर के मात करें तो आको गयोनी F1 में दूर कर talkinст में बात करें तो आको गयोनी F2 स्थन दूर करां तो 10 के मेंदेश है उनी F 240 में आपको फ्रेंट प्रेशिंग के ना विलेगा आफ में आपको इसी के साथ कमनी कई और स्पार्फोंस भी रेस किने वाली है जैसे कि स्टील 3 M7 Plus और S11 प्लस यह कमनी के आने वाली स्मार्फोंस होगे अप देखतें कि यह स्मार्फों मार्केट में कब तक आता है मुझे उमीद है कि आपको गियो नी F1 और गियो नी F200 पांज का यह वीडियो प्षंदा होगा अगर आपको यह वीडियो प्संदा हो यह वीडि प्सक्ष्ट वाल